तुम्हें भविसे के लिए पैसे बचाना शुरू करना चाहिए। शाम की थंडी हवा ताजगी देती है। शाम की थंडी हवा ताजगी देती है। तुम्हें देती है। विजली कटने की कारण बैठक कट गई। कपडा गलत तरीके से कट गई। The fabric got cut incorrectly. Kapda गलत तरीके से cut गया. The fabric got cut incorrectly. वह कुता दिखकर भाग गया. He ran away when he saw the dog. वह कुता दिखकर भाग गया. He ran away when he saw the dog. वह बिना अल्विदा कहे party से भाग गया. She left the party without saying goodbye. वह बिना अल्विदा कहे party से भाग गया. She left the party without saying goodbye. बिली खिडखी से भाग गए. The cat jumped out of the window. वह दरावनी फिल्म देख कर भाग गए. She sprinted away from the scary movie. वह दरावनी फिल्म देख कर भाग गए. She sprinted away from the scary movie. उसने अपनी चेहरे पर थंडी हवा का एहसास किया उसने तेज हवा में अपना पतंग उडाया हवा की दिशा अचानक बदल गई उसने हवा को रोकने के लिए खिडकी बंद कर दी हवा ने उसे अपने बच्पन की याद दिलाई मैं इस साल ज्यादा पैसे बचाना चाहता हूं मैं इस साल ज्यादा पैसे बचाना चाहता हूं इस साल में ज्यादा किताबे पढ़ने की योजना बना रहा हूं इस साल में ज्यादा किताबे पढ़ने की योजना बना रहा हूं इस साल मेरे लिए एक नई शुरुआत है इस साल मेरे लिए एक नई शुरुआत है इस ने दर्वाजे की उपर की निशान की ओद इशारा किया उसने दरवाजे की उपर के निशान की और इशारा किया मैंने लाम्प को मीज के उपर रखा गर्म हवा का गुबारा गार्टी के उपर उठ गया गर्म हवा का गुबारा गार्टी के उपर उठ गया इस तस्वीर में वा खुश नजर आ रही है यह मेरा पसंदीदा बचपन की तस्वीर है यह मेरा पसंदीदा बचपन की तस्वीर है हमें बैठा के लिए आठ कुरसियों की जरूरत है उसके पास पंदरा सिकों का संग्रा है उसके पास एक पालतू जानवर है जो चार साल का है खिलाना बच्चे के लिए बहुत चोटा है मुझे अपनी आवश्यक्ताओं के लिए एक चोटा बैग चाहे मुझे अपनी आवश्यक्ताओं के लिए एक चोटा बैग चाहे हमने बारिज के बाद एक इंद धनूस देखा हमने बारिज के बाद एक इंद धनूस देखा डॉक्टर को देखकर उसी राहत मिली बच्चों को सरकत देखकर बहुत खुशी हुई यात्रा शुरू करने से पहले उसने नक्षा देखा यात्रा शुरू करने से पहले उसने नक्षा देखा He looked at the map before starting the journey वह पर्फ्यूम की मजबूत खुश्बू से बच नहीं पाई She could not escape the overpowering scent of perfume वह पर्फ्यूम की मजबूत खुश्बू से बच नहीं पाई She could not escape the overpowering scent of perfume सुखी मिट्टी पर बारीच की खुश्बू बहुत सुखद होती है The smell of rain on the dry earth is very pleasant सुखी मिट्टी पर बारीच की खुश्बू बहुत सुखद होती है The smell of rain on the dry earth is very pleasant सर्दियों में बहुत जल्दी अंधीरा हो जाता है It gets dark very early in winter सर्दियों में बहुत जल्दी अंधीरा हो जाता है It gets dark very early in winter अंधीरे में वह उसके चेहरे को मुश्किल से ही पहचान सका In the darkness, he could barely make out her face अंधीरे में वह उसके चेहरे को मुश्किल से ही पहचान सका In the darkness, he could barely make out her face उसकी मुश्कान एक चमक की तरह थी Her smile was like a flash of light उसकी मुश्कान एक चमक की तरह थी Her smile was like a flash of light Polish की गई फर्च में एक शानदा चमक थी The polished floor reflected a brilliant shine Polish की गई फर्च में एक शानदा चमक थी The polished floor reflected a brilliant shine उसके जूते इतने साफ थे कि रोशनी में चमक रहे थे His shoes were so clean, they gleamed in the light उसके जूते इतने साफ थे कि रोशनी में चमक रहे थे His shoes were so clean, they gleamed in the light सुबह की ओस ने घास को चमकदार बना दिया The morning dew made the grass glisten सुबह की ओस ने घास को चमकदार बना दिया The morning dew made the grass glisten उसका नया कपड़ा पाटी की रोशनी में चमक रहा था Her new dress sparkled under the party light उसका नया कपड़ा पाटी की रोशनी में चमक रहा था Her new dress sparkled under the party lights उसे हिंदी में किताबे पढ़ना पसंद है He prefers reading books in Hindi उसे हिंदी में किताबे पढ़ना पसंद है He prefers reading books in Hindi उसने सम्मेलन में हिंदी में भासन दिया She gave a speech in Hindi at the conference उसने सम्मेलन में हिंदी में भासन दिया She gave a speech in Hindi at the conference हमें अपनी सीहत का ध्यान रखना चाहिए We should take care of our health हमें अपनी सीहत का ध्यान रखना चाहिए We should take care of our health उसने गलती से फर्च पर paint के चीटे मार दिये She accidentally splashed paint on the floor उसने गलती से फर्च पर paint के चीटे मार दिये She accidentally splashed paint on the floor शेफ ने गर्म कड़ाई में तेल के चीटे मारे The chef SPLASHED oil into the hot pan शेफ ने गर्म कड़ाई में तेल के चीटे मारे The chef SPLASHED oil into the hot pan कार एक कीचड से भरी जगह से गुजरी और हर जगह कीचड उड़ा दिया The car drove through a puddle and splashed mud everywhere Car एक कीचड से भरी जगह से गुजरी और हर जगह कीचड उड़ा दिया The car drove through a puddle and splashed mud everywhere उसने गलती से महत्वपुन दस्तवेच पस्याही के छीटे मार दिये He accidentally splashed ink on the important document उसने गलती से महत्वपुन दस्तवेच पस्याही के छीटे मार दिये He accidentally splashed ink on the important document मेरे कपड़े अभी भी गीले हैं उन्हें सूखने की जरूरत है My clothes are still wet, they need to dry मेरे कपड़े अभी भी गीले हैं उन्हें सूखने की जरूरत है My clothes are still wet, they need to dry गीली जमीन को सूखने में कुछ समय लगेगा The wet ground will take some time to dry Paint को छूने से पहले पूरी तरह सूखने देना चाहिए You should let the paint dry completely before touching it Paint को छूने से पहले पूरी तरह सूखने देना चाहिए You should let the paint dry completely before touching it सदियों में मेरी तवच्चा सूखी महसूस होती है My skin feels dry in the winter सदियों में मेरी तवच्चा सूखी महसूस होती है My skin feels dry in the winter उसने पानी गिरने के बाद किताब को सूखने के लिए बاहर रखा He left the book out to dry after spilling water on it उसने पानी गिरने के बाद किताब को सूखने के लिए बाहर रखा He left the book out to dry after spilling water on it यह इमारत शहर की सबसे उची है तेज हवाओं ने इमारत को नुकसान पहुंचाया The high winds caused damage to the buildings तेज हवाओं ने इमारत को नुकसान पहुचाया The high winds caused damage to the buildings वे एक उची इमारत की अपार्टमेंट में रहते हैं They live in a high-rise apartment वे एक उची इमारत की अपार्टमेंट में रहते हैं They live in a high-rise apartment पक्षी उचाई पर उड़ गया The bird flew to a high altitude पक्षी उचाई पर उड़ गया The bird flew to a high altitude संगीत इतना जोर से था की मैं खुद को भी नहीं सुन सकता था The music was so loud that I could not even hear myself संगीत इतना जोर था की मैं खुद को भी नहीं सुन सकता था The music was so loud that I could not even hear myself उसने उनका ध्यान खीचने के लिए दरवाजे पर जोर से दस तक दी He knocked on the door loudly to get their attention चाई मुझे एक लंबे दिन के बाद आराम करने में मदद करती है Tea helps me to relax after a long day चाई मुझे एक लंबे दिन के बाद आराम करने में मदद करती है Tea helps me to relax after a long day क्या आप अपनी चाई में चीनी डालते हैं? Do you take sugar in your tea? क्या आप अपनी चाई में चीनी डालते हैं? Do you take sugar in your tea? उसने महमानों के लिए एक चाई का बतन तयार किया He brewed a pot of tea for the guests उसने महमानों के लिए एक चाई का बतन तयार किया He brewed a pot of tea for the guests मुझे एक कप चाई के साथ एक टुकड़ा केक खाना अच्छा लगता है I enjoy a cup of tea with a slice of cake मुझे एक कप चाई के साथ एक टुकड़ा केक खाना अच्छा लगता है I enjoy a cup of tea with a slice of cake उसने अपनी चाई में थोड़ा नीबू डाला She added a dash of lemon to her tea काफीन कम करने की कोशिस कर रहा हूँ इसलिए मैं herbal चाई पी रहा हूँ I am trying to cut down on caffeine So I am drinking herbal tea काफीन कम करने की कोशिस कर रहा हूँ इसलिए मैं herbal चाई पी रहा हूँ I am trying to cut down on caffeine So I am drinking herbal tea उसने अपनी shirt पर चाय गिरा दी He spilled tea on his shirt कुरसी लाल कपड़े से धकी हुई है The chair is covered with a red fabric उसने कुरसी को टेबल से धकी हुई है The chair is covered with a red fabric उसने कुरसी को टेबल से दूर धकील दिया He pushed the chair away from the table He saw smoke rising from the forest He pushed the chair away from the table उसने जंगल से धुआ अचते हुए देखा He saw smoke rising from the forest उसने जंगल से धुआ अचते हुए देखा He saw smoke rising from the forest धुआ, घना अर काला था The smoke was thick and black धुई के कारण वर खास गई She cuffed due to the smoke जल्दी वी अमारत के चारो और धुई था There was smoke all around the burning building जल्दी वी अमारत के चारो और धुई था There was smoke all around the burning building Dhuwaye की कारण उन्हें इमारत को खाली करना पड़ा They had to evacuate the building due to smoke Dhuwaye की कारण उन्हें इमारत को खाली करना पड़ा They had to evacuate the building due to smoke Kamre में तेज रोशनी फैल गई थी The room was filled with bright light Kamre में तेज रोशनी फैल गई थी The room was filled with bright light पटाखों की रोशनी ने रात की आकाश को रोशन कर दिया The light from the fireworks illuminated the night sky The light from the fireworks illuminated the night sky Bulb फूट गया और इसे बदलनी की आवशकता है The light bulb burned out and needs to be replaced Bulb फूट गया और इसे बदलनी की आवशकता है The light bulb burned out and needs to be replaced उसने दूरी में एक हलकी रोशनी देखे He noticed a faint light in the distance उसने दूरी में एक हलकी रोशनी देखी He noticed a faint light in the distance दरवाजा गलती से खुला रह गया था The door was left open by mistake दरवाजा गलती से खुला रह गया था The door was left open by mistake उसने ताजी हवा के लिए दरवाजा खुला She opened the door to let in some fresh air उसने ताजी हवा के लिए दरवाजा खुला She opened the door to let in some fresh air दरवाजा इतना भारी था कि उसे खुलना मुश्किल था The door was too heavy to push open दरवाजा इतना भारी था कि उसे खुलना मुश्किल था The door was too heavy to push open उसने दर्वाजे पर किसी के दस तक देने की आवास सुनी She heard someone knocking on the door उसने जाने से पहले दर्वाजा बंद करना भूल गए She forgot to close the door before leaving उसने जाने से पहले दर्वाजा बंद करना भूल गए She forgot to close the door before leaving उसने उसे इसे तीन बार दोहराने को कहा He asked her to repeat it three times He asked her to repeat it three times Kutta अजनभी को तीन बार भूल का The dog barked three times at the stranger Kutta अजनभी को तीन बार भूल का The dog barked three times at the stranger Alarm रात में तीन बार बजा The alarm went off three times in the night Alarm रात में तीन बार बजा The alarm went off three times in the night उसने एक सप्टा में वही सप्ना तीन बार देखा She saw the same dream three times in a week उसने एक सप्टा में वही सप्ना तीन बार देखा She saw the same dream three times in a week उन्होंने दरवाजे की घंटी तीन बार बजाई तब जाकर किसी ने जवाब दिया They rang the doorbell three times before someone answered उसने दरवाजे की घंटी तीन बार बजाई तब जाकर किसी ने दियाब दिया They rang the doorbell three times before someone answered उसने फर्श पर तेल गिरा दिया He spilled oil on the floor हाल ही में तेल की कीमते बढ़ गई है Oil prices have increased recently हाल ही में तेल की कीमते बढ़ गई है Oil prices have increased recently उसने निराशा में तक्या दरवाजे पर फेक दिया He threw the pillow at the door in frustration उसने निराशा में तक्या दरवाजे पर फेक दिया He threw the pillow at the door in frustration उसने अतिरिक्त आराम के लिए तक्या अपने खुटनों के बीच रख दिया He put the pillow between his knees for extra comfort उसने अतिरिक्त आराम के लिए तक्या अपने घुटनों के बीच रख दिया He put the pillow between his knees for extra comfort पुराना तक्या अपनी आक्रीती खो चुगा था The old pillow had lost its shape पुराना तक्या अपनी आक्रीती खो चुगा था The old pillow had lost its shape क्रिपय छथ की ओर उपर देखें Please look up at the ceiling क्रिपय छथ की ओर उपर देखें Please look up at the ceiling बच्चे पेड़ पर चड़ गए The kids climbed up the tree सूरज निकलने के बाद तापमान उपर बढ़ गया The temperature went up after the sun came out सूरज निकलने के बाद तापमान उपर बढ़ गया The temperature went up after the sun came out Lift उपर की ओर सबसे उपरी मंजिल तक जाती है The elevator goes up to the top floor Lift उपर की ओर सबसे उपरी मंजिल तक जाती है The elevator goes up to the top floor जब सिख्षक कमरे में आए तो वा खड़ा हो गया She stood up when the teacher entered the room जब सिख्षक कमरे में आए तो वा खड़ा हो गया She stood up when the teacher entered the room धुआ चिमनी के माध्यम से उपर चला गया The smoke went up through the chimney धुआ चिमनी के माध्यम से उपर चला गया The smoke went up through the chimney उसने सवाल पुछने के लिए हाथ उपर उठाया He raised his hand up to ask a question उसने सवाल पुछने के लिए हाथ उपर उठाया He raised his hand up to ask a question पहाड की चोटी उपर से भर्फ से धकी ही है The mountain peak is covered with snow up top पहाड की चोटी उपर से भर्फ से धकी हुई है The mountain peak is covered with snow up top Helicopter हवा में उपर मंडरा रहा था The helicopter hoved up in the air Helicopter हवा में उपर मंडरा रहा था The helicopter hoved up in the air Painting करते से में उसकी हाथ बहुत इस्थिड होते हैं She has a steady hand when painting Painting करते से में उसकी हाथ बहुत इस्थिड होते है She has a steady hand when painting Doctor ने मरीच की हाथ की जाच की The doctor examined the patient's hand The doctor examined the patient's hand उसने बैठक में सभी की साथ हाथ मिलाया He shook hands with everyone at the meeting बच्चे ने अपनी मा का हाथ मजबूती से पकड़ा The child held his mother's hand tightly बच्चे ने अपनी मा का हाथ मजबूती से पकड़ा The child held his mother's hand tightly वो हमेशा बात कर तिसमें अपने हाथों से इसारा करती है She always gets yours with her hands while talking वो हमेशा बात कर तिसमें अपने हाथों से इसारा करती है She always gets yours with her hands while talking मैं इस जार को नहीं खो सकता क्या आप मेरी मदद कर सकते है I can't open this jar, can you give me a hand मैं इस जार को नहीं खो सकता क्या आप मेरी मदद कर सकते है I can't open this jar, can you give me a hand उसने अपने हाथों को गर्म करने के लिए आपस में रगड़ा She rubbed her hands together to warm them up उसने अपने हाथों को गर्म करने के लिए आपस में रगड़ा She rubbed her hands together to warm them up उसने नीन दूर करने के लिए अपनी आँखे रगड़ी She rubbed her eyes to remove the sleep उसने नीन दूर करने के लिए अपनी आँखे रगड़ी She rubbed her eyes to remove the sleep Mechanic ने इंजन से गंदगी साफ की The mechanic rubbed the dirt off the engine Mechanic ने इंजन से गंदगी साफ की The mechanic rubbed the dirt off the engine उसने चमड़े की जूतों पर थोड़ा तेल रगड़ा She rubbed a little oil on the leather shoes उसने चमड़े की जूतों पर थोड़ा तेल रगड़ा She rubbed a little oil on the leather shoes उसने दा को कपड़े से रगड़ा He rubbed the stain with a cloth उसने दाग को कपड़े से रगड़ा He rubbed the stain with a cloth उसने एक tissue से अपनी नाग रगड़ी She rubbed her nose with a tissue उसने एक tissue से अपनी नाग रगड़ी She rubbed her nose with a tissue उसने दर्वाजे पर बहुत चूर से खटखटाया He knocked on the door very loudly उसने दरवाजे पर बहुत जोर से खट खट आया He knocked on the door very loudly संगीत बहुत जोर से बज रहा था कि मैं ध्यान केंड़ित नहीं कर सका The music was played so loudly that I could not concentrate संगीत बहुत जोर से बज रहा था कि मैं ध्यान केंड़ित नहीं कर सका The music was played so loudly that I could not concentrate पिछले रात बिजली की गरज बहुत जोर से थी, the thunder rumbled very loudly last night पिछले रात बिजली की गरज बहुत जोर से थी, the thunder rumbled very loudly last night कार का इंजन सड़क पर तेजी से चलते हुए बहुत जोर से गरज The car engine rode loudly as it sped down the road कार का इंजन सड़क पर तेजी से चलते हुए बहुत जोर से गरज The car engine rode loudly as it sped down the road उसने गुसे में दरवाजा बहुत जोर से बंद किय He slammed the door very loudly out of frustration उसने गुसे में दरवाजा बहुत जोर से बंद किय He slammed the door very loudly out of frustration बच्चा पूरी रात बहुत जोर से रोता रह The baby cried loudly throughout the night बच्चा पूरी रात बहुत जोर से रोता रह The baby cried loudly throughout the night Phone जोर से बजा जिससे सब जाग गए The phone rang loudly waking everyone up Phone जोर से बजा जिससे सब जाग गए The phone rang loudly waking everyone up उसकी टोपी के band में एक पंक लगा हुआ था His hat had a feather tucked into the band उसकी टोपी के band में एक पंक लगा हुआ था His hat had a feather tucked into the band वह अपनी बाइक चलाते से मैं अपनी टोपी खो बैठा He lost his hat while riding the bike वह अपनी बाइक चलाते से मैं अपनी टोपी खो बैठा He lost his hat while riding the bike मैंने सड़क पर एक छोटा सिक्का पाया I found a small coin on the street मैंने सड़क पर एक छोटा सिक्का पाया I found a small coin on the street हमें कमरे के लिए एक छोटा table चाहिए We need a small table for the room हमें कमरे के लिए एक छोटा table चाहिए We need a small table for the room उन्होंने उसके लिए एक छोटा उभार खरीदा They bought a small present for her उन्होंने उसके लिए एक छोटा उभार खरीदा They bought a small present for her काफी ने टेबल पर एक दाग छोड़ दिया The coffee left a stain on the table काफी ने टेबल पर एक दाग छोड़ दिया The coffee left a stain on the table उसने साबून से दाग हटाने की कोशिस की She tried to remove the stain with soap उसने साबून से दाग हटाने की कोशिस की She tried to remove the stain with soap यह दाग कपड़े से नहीं जाएगा This stain won't come out of the fabric यह दाग कपड़े से नहीं जाएगा This stain won't come out of the fabric उसने brush से दाग को रगड़ा She scrubbed the stain with a brush उसने brush से दाग को रगड़ा She scrubbed the stain with a brush. उसने jacket से दाग को छिपाने की कोशिस की. He tried to hide the stain with a jacket. मुझे इस बटन को सिलने के लिए एक धागा चाहिए. I need a thread to sew this button. मुझे इस बटन को सिलने के लिए एक धागा चाहिए. I need a thread to sew this button. उसने मरम्मत के लिए एक मजबूत धागा उप्यों किया He used a strong thread for the repair क्या तु मुझे लाल धागा दे सकते हो? Can you pass me the red thread? सिलाई खत्म करने के लिए धागे को गाट लगानी पड़ेगी The thread needs to be knotted to finish the sieving सिलाइ खत्म करने के लिए धागे को गांट लगानी पड़ेगी The thread needs to be knotted to finish the sieving मुझे थोड़ी देर के लिए आराम करने की जरूरत है I need to relax for a while मुझे थोड़ी देर के लिए आराम करने की जरूरत है I need to relax for a while उसे शांती पुन दो भर की जबकी लेना पसंद है उसे शांती पुन दो भर की जबकी लेना पसंद है वह अक्सर अपने दिमाग को शांत करने के लिए तहलने जाती है वह अक्सर अपने दिमाग को शांत करने के लिए तहलने जाती है आग की बात के वल राख ही बची उसने अपने बागवानी पौधों पर राख छिड़ की उसने अपने बागवानी पौधों पर राख छिड़ की क्या आपने कभी सोचा था कि यह इस थीती आएगी उसने कहा था कि वह कभी शहर नहीं छोड़ेगा विडियो अच्छे लगी तो प्लेज लाइक सब्सक्राइब अच्छेर जरूर करें तक यू